दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है Uttarakhand GK MCQ सीरीज़, और इस सीरीज़ का आज हमारा फिफ्टी नाइन्थ पार्ट है। आज की इस वीडियो में भी हम उत्तराखंड के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को यहाँ पे कवर करेंगे, साथ ही इनको अतिरिक्त तथ्यों के साथ हम देखेंगे, जिससे आपकी अच्छी से प्रैक्टिस भी हो जाए और आपका रिवीजन भी हो जाए, क्योंकि एक जैसे प्रश्न हम एक ही जगह पर इनको पढ़ लेंगे। ये हमारा फिफ्टी नाइन्थ पार्ट है। अगर आपने अभी तक इस सीरीज़ के जो प्रीवियस पार्ट हैं उनको नहीं देखा है, आप उन्हें प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो के एंड पे अपना स्कोर कमेंट करके ज़रूर बताएँ। चलिए, पहला प्रश्न है आज का, बैरिस्टर मुकुंदीलाल द्वारा तरुण कुमाऊं मासिक पत्र कब शुरू किया गया था? देखिए, बैरिस्टर मुकुंदीलाल ने एक पत्र का संपादन किया, पत्र का नाम था तरुण कुमाऊं। पूछा जाता है, ठीक है, इसके संपादक कौन थे? बैरिस्टर मुकुंदीलाल। इसका संपादन इन्होंने 1922 में शुरू करा। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का। यह जो पत्र था तरुण कुमाऊं, ये आपके लैंसडाउन से प्रकाशित होता था। तो आपको लोकेशन भी याद रखनी है और वर्ष भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न है, नंदा के जागर किसकी रचना है? देखिए, नंदा के जागर यह जो रचना है यह है ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा, बसंती बिष्ट की। बसंती बिष्ट की रचना है नंदा के जागर, और बसंती बिष्ट को उत्तराखंड की पहली महिला जागर गायिका कहा जाता है। तो अगर आपको प्रश्न बने राज्य की पहली महिला जागर गायिका कौन है, तो आप बताएंगे बसंती बिष्ट। अगर आपको प्रश्न बने उत्तराखंड की पहली महिला लोक गायिका कौन है, तो पहली महिला लोक गायिका हैं कबूतरी देवी, ठीक है। और पूछेगा अगर उत्तराखंड की पहली महिला सत्याग्रही कौन है, तो वो है भागीरथी देवी। तो तीनों नाम आपको याद रखना है, तीनों इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछे जा सकते हैं। साथ ही एक और बात फ्रेंड्स, हमारी जो एनसीईआरटी की सीरीज़ है सार संग्रह की, दो तीन दिन से उसका वीडियो नहीं आया है, जल्दी ही उसकी सीरीज़ कल से आपकी कंटिन्यू हो जाएगी। आधुनिक भारत को हम पढ़ रहे थे और जल्दी ही उसको हम कवर कर जाएंगे। तो कल से आपकी जो एनसीईआरटी वाली सीरीज़ है दोबारा से कंटिन्यू हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तराखंड का कबीर किसे कहा जाता है? देखिए, उत्तराखंड का कबीर कहा जाता है ऑप्शन सी भजन सिंह को। भजन सिंह को उत्तराखंड का कबीर कहा जाता है और इनकी एक प्रसिद्ध रचना है जो कई बार एग्जाम के अंदर पूछी गई है। रचना का नाम है आर्यों का आदि निवास मध्य हिमालय। पेपर में प्रश्न कई बार बना है कि आर्यों का आदि निवास मध्य हिमालय किसकी रचना है? तो आप बताएंगे भजन सिंह। इन्हें उत्तराखंड का कबीर कहा जाता है। अगर आपको पूछे गढ़वाल का प्रेमचंद किसे कहते हैं तो विद्यासागर नौटियाल। वेदव्यास किसको कहते हैं तो यशोधर मठपाल। ठीक है, तो तीनों व्यक्ति यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट है। मैंने ऑप्शन ही इस तरीके से बनाए हैं जिससे आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो सके, क्योंकि उन ऑप्शन में भी आपके कई सारे प्रश्न बने होते हैं। तो अगर आपको प्रेमचंद पूछेंगे तो विद्यासागर नौटियाल, वेदव्यास, यशोधर मठपाल और कबीर पूछे जाएंगे तो भजन सिंह। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, श्रीनगर में हिमालय पुरातत्व एवं नृवंशीय संग्रहालय की स्थापना कब की गई थी? पहला क्वेश्चन देखिए यही बनता है कि जो आपका हिमालय पुरातत्व एवं नृवंशीय संग्रहालय है ये कहाँ पर है? तो ये आपके श्रीनगर में है और इसकी स्थापना 1980 में की गई थी। ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। आपको लोकेशन भी याद रखनी है। अगला प्रश्न है, मंदिरों की नगरी किसे कहा जाता है? देखिए मंदिरों की नगरी कहा जाता है ऑप्शन बी द्वाराहाट को। इंपॉर्टेंट है, उपनाम पेपर के अंदर पूछे जाते हैं। ठीक है, तो मंदिरों की नगरी कहते हैं द्वाराहाट को। अगर आपको प्रश्न बने जो लाखा मंडल है, लाखा मंडल को मूर्तियों का भंडार कहते हैं। ठीक है, मूर्तियों का भंडार लाखा मंडल। और अगर पूछे कुमाऊं का अन्न भंडार किसको कहते हैं तो कुमाऊं का अन्न भंडार कहा जाता है नानक मत्ता को। ठीक है, तो तीनों उपनाम आपको याद रखने हैं। द्वाराहाट को मंदिरों की नगरी कहते हैं, इसके अलावा द्वाराहाट को हिमालय की द्वारिका भी कहते हैं। ठीक है, तो आपको ये पॉइंट भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भवाली में टीबी सैनिटोरियम की स्थापना कब की गई थी? देखिए जो टीबी सैनिटोरियम है ये आपके नैनीताल के भवाली में है और इसकी स्थापना 1912 में की गई। ऑप्शन सी यहाँ पे सही आंसर होगा, पेपर में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, फ्रांसिस हैमिल्टन द्वारा किस चंद शासक को गूंगा शासक कहा गया था? देखिए आपको सीधा प्रश्न बन सकता है यहीं से कि किस चंद राजा को गूंगा शासक कहा जाता है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी दीपचंद को। दीपचंद को गूंगा शासक कहा जाता है और किसने कहा था तब आप बताएंगे फ्रांसिस हैमिल्टन ने दीपचंद को गूंगा शासक कहा था। ठीक है, अब कुछ बातें हम जो दीपचंद है इसको लेके कर लेते हैं। दीपचंद के अगर हम कार्यकाल की बात करें तो सत्रह सौ सैंतालीस से लेकर सत्रह सौ सतहत्तर तक ये कुमाऊं का शासक था। ठीक है, इसका संरक्षक का नाम पूछा जाता है। दीपचंद के संरक्षक का नाम था शिवदेव जोशी। ठीक है, जिस प्रकार अकबर का संरक्षक बैरम खान था उसी प्रकार दीपचंद का संरक्षक कौन था? शिवदेव जोशी। ठीक है, हर्षदेव जोशी के पिता। इसीलिए शिवदेव जोशी को कुमाऊं का बैरम खान कहा जाता है। अगर आपको प्रश्न बने कुमाऊं का बैरम खान किसे कहते हैं तो आप बताएंगे शिवदेव जोशी को, जो कि दीपचंद का संरक्षक था। ठीक है, इसी दीपचंद की मृत्यु जो चंदकाल का कुख्यात कारागृह था सिराकोट का किला, इसी किले में दीपचंद की मृत्यु होती है। ठीक है, तो ये भी आपको पूछा जा सकता है। एक और बात आपको फ्रांसिस हैमिल्टन को लेकर याद रखनी है। फ्रांसिस हैमिल्टन ने इसे गूंगा शासक तो कहा ही, साथ ही इसकी एक प्रसिद्ध रचना है जो पेपर में पूछी जा सकती है, नेपाल का इतिहास। ठीक है, तो नेपाल का इतिहास फ्रांसिस हैमिल्टन की रचना है। ठीक है, नेक्स्ट है देवदामिनी बुग्याल कहाँ स्थित है? देवदामिनी बुग्याल आपके उत्तरकाशी जनपद में यमुनोत्री के निकट स्थित है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है देवदामिनी बुग्याल अगर एग्जैक्ट लोकेशन पूछेगा तो आप यमुनोत्री बताएंगे और जनपद पूछेगा तो आप उत्तरकाशी बताएंगे। अगला प्रश्न है, किस वंश के इतिहास का एकमात्र स्रोत उनकी मुद्राएं हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी कुणिंद राजवंश। देखिए जो कुणिंद वंश था, इस वंश की जो हिस्ट्री है, इस वंश का जो इतिहास है, उसका एकमात्र स्रोत है इनकी मुद्राएं। जो कुणिंद वंश है इसकी मुद्राओं में इनकी मुद्राएं किस धातु की बनी होती थी? तो देखिए इनकी मुद्राएं ताम्र और रजत दोनों की बनी होती थी और इनकी मुद्राओं पे जो ब्राह्मी लिपि है और खरोष्ठी लिपि है, दोनों लिपियों का इस्तेमाल किया जाता था। प्रश्न पेपर में बन चुका है कि जो कुणिंद वंश थे इनकी मुद्राओं में किस प्रकार की लिपि होती थी, तो ऑप्शन था वहां पे द्विलिपियां। ठीक है, तो ये द्विलिपियों का इस्तेमाल यहां पे होता था, दो लिपियों का। ठीक है, उत्तराखंड पे शासन करने वाला पहला राजनीतिक शक्ति कुणिंद वंश को ही माना जाता है। और एक और प्रश्न आपको याद रखना है कि महाभारत में कुणिंदों के लिए क्या कहा गया है, तो महाभारत में कुणिंदों के लिए द्विज शब्द का इस्तेमाल किया गया है। तो ये भी एक्स्ट्रा फैक्ट है, पेपर में पूछा जा सकता है। ठीक है, एक क्वेश्चन आपके लिए है जो आपने मुझे कमेंट करके बताना है, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक किसे कहा जाता है या किसे माना जाता है। ठीक है, तो इसका आंसर आपने कमेंट करके बताना है। इसी राजा की जो मुद्राएं हैं उन दोनों प्रकार की मुद्राएं हैं, रजत की भी और ताम्र की भी, और इसी की मुद्राओं में दोनों लिपियों का इस्तेमाल हुआ है। चलिए, कुणिंद वंश को हम डिटेल में पढ़ चुके हैं, आप कुणिंद वंश वाली वीडियो में जाके उसको देख सकते हैं कुणिंद वंश के बारे में अगर आपको डिटेल में पढ़ना है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, ट्रेल द्वारा डबल लॉक व्यवस्था कब लागू की गई थी? देखिए विलियम ट्रेल के द्वारा सरकारी खजाने की खजाने को लूट से बचाने के लिए एक नई व्यवस्था डबल लॉक व्यवस्था यहाँ पे शुरू की गई। कब की गई? 1824 में। तो दो प्रश्न याद रखने हैं, डबल लॉक व्यवस्था किसने शुरू करी? विलियम ट्रेल ने। कब करी? 1824 में।
अगला प्रश्न है, दूनागिरी माता मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए दूनागिरी माता मंदिर ये आपके अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। जो दूनागिरी माता मंदिर है ये आपके अल्मोड़ा में है। लेकिन अगर आपको प्रश्न बनता दूनागिरी ग्लेशियर कहाँ पर है, ठीक है, तो ग्लेशियर आपके चमोली में है, मंदिर अल्मोड़ा में है, ग्लेशियर चमोली में है। दोनों आपको याद रखने हैं, ठीक है, दोनों मिलते जुलते हैं, आपके क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट है, ब्रिटिश सरकार द्वारा घराटों पर सालाना कर कब लगाया गया था? देखिए अंग्रेजों के द्वारा जो घराट होते थे इनके ऊपर सालाना टैक्स कब लगाया गया, ये यहाँ पे पूछा जा रहा है। सही आंसर है ऑप्शन डी, 1922 में जो घराट होते थे इनके ऊपर टैक्स लगाया गया था। कौन सा कर? सालाना कर, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा एक और साल आपको याद रखना है 1861। 1861 में घराटों के ऊपर टैक्स लगाया गया सबसे पहले, लेकिन ये टैक्स जो होता था ये पिसाई के आधार पे था, ठीक है, जो घराट जितनी पिसाई करेगा उस हिसाब से उसे टैक्स देना होता था। तो अगर आपको प्रश्न बने पिसाई के आधार पे टैक्स कब लगाया गया, तो 1861 में। सालाना टैक्स कब लगाया गया? 1922 में, ठीक है। तो दोनों बातें आपको याद रखनी है, क्वेश्चन को आपको सही से पढ़ना है। सालाना पूछा है तो 22 इसका आंसर होगा। एक और प्रश्न याद रखना है, घराटों के ऊपर टैक्स लगाने का सुझाव किसने दिया था? तो ये सुझाव बेकेट के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट है, स्थानीय बोली में थारू परिवार को क्या कहा जाता है? तो देखिए स्थानीय बोली में थारू परिवार को संघ कहा जाता है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा और ये क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पेपर में पूछा गया है, ठीक है। तो थारू परिवार को स्थानीय बोली में संघ के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, गढ़वाल जनजागरण का पितामह किसे कहा जाता है? देखिए गढ़वाल जनजागरण का पितामह कहा जाता है ऑप्शन बी तारादत्त गैरोला को गढ़वाल जनजागरण का पितामह कहा जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको ये याद रखना है, अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता गढ़वाल पुनर्जागरण का पिता किसको कहते हैं, ठीक है, यहाँ पे सिंपल है गढ़वाल जनजागरण। अगर प्रश्न बने गढ़वाल पुनर्जागरण का पिता किसको कहते हैं, तो ये कहा जाता है चंद्रमोहन रतूड़ी को। तो आपको दोनों प्रश्न याद रखने हैं, इसलिए मैं ऑप्शन इस तरीके से बनाता हूं कि आपको सारे जो डाउट हैं वो क्लियर होते रहें और आप जब वन लाइनर इनको लिखें तो आपकी सारी चीज़ें एक जगह पर आ सकें। तो दोनों क्वेश्चन को आपको साथ में लिख लेना है। गढ़वाल जागर-, जन जागरण का पितामह तारादत्त गैरोला, गढ़वाल पुनर्जागरण का पिता चंद्रमोहन रतूड़ी, ठीक है।
तारादत्त गैरोला को गढ़वाल का महर्षि भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये एक और उपनाम है जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जेल जाने वाली पहली महिला कौन थी? तो देखिए, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जेल जाने वाली प्रथम महिला उत्तराखंड से, उनका नाम था बिस्नी देवी शाह। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। अगर आपको प्रश्न बने राज्य आंदोलन के लिए जेल जाने वाली पहली महिला कौन है, तो वो हैं तुलसी देवी, ठीक है। ये राज्य के लिए जेल गए थे राज्य आंदोलन के दौरान। और अगर प्रश्न बने वन आंदोलन के लिए जेल जाने वाली प्रथम महिला कौन है, तो वो है आपकी दुर्गा देवी, ठीक है। तब हो जाएगा आपका ए दुर्गा देवी। तो तीनों आपको याद रखना है। अगर पूछेगा स्वतंत्रता के लिए बिस्नी देवी शाह, अगर पूछेगा राज्य आंदोलन के लिए तुलसी देवी और वन आंदोलन के लिए दुर्गा देवी, ठीक है। तो तीनों आपको याद रखने हैं। स्वतंत्रता आंदोलन के लिए जेल जाने वाले प्रथम व्यक्ति अगर आपको पूछा जाएगा तो आप मोहन सिंह मेहता को बताएंगे, कई बार इनका नाम पूछा गया है। नेक्स्ट है हमारा टिहरी बांध का निर्माण कब शुरू किया हुआ था, ठीक है। तो टिहरी बांध का निर्माण कब शुरू किया गया था यह आपने बताना है। सही आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी 1978 से। देखिए, टिहरी बांध को लेकर के कुछ आपके इंपॉर्टेंट वर्ष हैं जो आपको याद रखने हैं, ठीक है। देखिए, सबसे पहला है 1972। 1972 में टिहरी डैम को योजना आयोग ने मंजूरी दे दी थी। क्वेश्चन बनता है, टिहरी बांध के निर्माण को योजना आयोग से मंजूरी कब मिली? 1972। 1978 में इसका निर्माण कार्य शुरू हो गया था, ठीक है। तो 1978 में इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ। इसके बाद जो अगला साल आपको याद रखना है वो है 1986। 1986 में जो उस समय का सोवियत संघ था और आज का रूस, रूस के साथ समझौता होता है टिहरी बांध को लेकर के। रूस के राष्ट्रपति का नाम पूछा जाता है मिखाइल गोर्बाचोव, उस समय रूस का राष्ट्रपति थे, वो भारत आए। टिहरी बांध को लेके रूस और भारत के बीच समझौता हुआ और ये परियोजना जो 600 मेगावाट की थी 2400 मेगावाट की परियोजना बन गई। तो ये समझौता 1986 में हुआ। इसके बाद अगला साल है 1988 जब टीएचडीसी का गठन किया गया, ठीक है। और अगले ही साल 1989 में टीएचडीसी को टिहरी बांध का काम सौंप दिया गया, ठीक है। इसके बाद 2006 आपको याद रखना है जब टिहरी बांध के प्रथम चरण से उत्पादन शुरू हो गया, ठीक है। तो ये सारे साल आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हर्षदेव औली के राजनैतिक गुरु कौन थे? देखिए, हर्षदेव औली के जो राजनैतिक गुरु थे इनका नाम पूछा जाता है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा, मोतीलाल नेहरू हर्षदेव औली के राजनैतिक गुरु थे, ठीक है।
हर्षदेव औली, इन्हें काली कुमाऊं का शेर कहा जाता है, इन्हें कुमाऊं का मुसोलिनी भी कहा जाता है। तो दोनों उपनाम हर्षदेव औली के हैं, इनके राजनीतिक गुरु हैं मोतीलाल नेहरू। एक और प्रश्न आपको याद रखना है, देखिए हर्षदेव औली और हर्षदेव जोशी दोनों अलग-अलग व्यक्ति हैं। हर्षदेव जोशी को कुमाऊं का चाणक्य कहा जाता है और हर्षदेव औली को काली कुमाऊं का शेर कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, किस कमिश्नर ने कुमाऊं में गौ हत्या पर प्रतिबंध लगाया था? सही आंसर है, सही पे सामने ही आंसर मैंने लिख दिया यहाँ पे, तो विलियम ट्रेल इसका सही उत्तर है, ठीक है। तो किस कमिश्नर ने गौ हत्या पे प्रतिबंध लगाया था? विलियम ट्रेल ने। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम विलियम ट्रेल की बात करें तो देखिए विलियम ट्रेल ने जो उस समय बद्रीनाथ केदारनाथ मार्ग था, उस मार्ग के निर्माण में भी अत्यधिक रुचि दिखाई थी विलियम ट्रेल ने, गौहत्या पे प्रतिबंध लगा दिया। इसके इन्हीं सभी कारणों के बाद इसके ऊपर ईसाई होकर हिंदू धर्म का प्रचार प्रसार करने का आरोप लगा था। तो क्वेश्चन हाल ही में पूछा गया था कि हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार का आरोप किस कमिश्नर पे लगा था, तो विलियम ट्रेल के ऊपर ये लगा था, ठीक है। इसने मंदिरों के निर्माण जो मार्ग थे उनके निर्माण में अत्यधिक रुचि इसने ली थी, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध झूमा देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए जो आपका एक फेमस मंदिर है झूमा देवी मंदिर, ये आपके चंपावत जिले में स्थित है। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। झूमा देवी मंदिर कहाँ है? ये चंपावत में है और इसी से मिलता जुलता एक और मंदिर है झूला देवी मंदिर, ठीक है। तो झूमा देवी मंदिर चंपावत, झूला देवी मंदिर अल्मोड़ा, तो दोनों एक जैसे नाम है, एक जगह पर आपको इनको याद कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना। नेक्स्ट है और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, मोनाल पक्षी के ऊपर राज्य में डाक टिकट कब जारी किया गया था? देखिए मोनाल हमारा राज्य पक्षी है और इसके ऊपर डाक टिकट 1975 में जारी किया गया, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। मोनाल को लेके दो तीन बातें हैं, उनको देख लेते हैं। मोनाल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मोनाल का वैज्ञानिक नाम है लोफोफोरस इम्पीजेनस, ठीक है। राज्य में इसकी चार प्रजातियां पाई जाती हैं। मोनाल को जो इसका अन्य नाम है इसको हिमालय का मयूर भी कहते हैं, ठीक है। और स्थानीय नाम इसका मनियाल है, कहीं कहीं पर मुनियाल भी इसको कहा जाता है, ठीक है। और मोनाल का जो आपको इसको संरक्षण मिला है मोनाल को, तो 1972 से इसे संरक्षण प्राप्त है, तो ये आपको ध्यान रखना है, पेपर में पूछा जाता है। मोनाल का प्रिय जो भोजन है वो क्या है? तो वो है आलू, ठीक है। तो ये भी पेपर में पूछा जाता है। मोनाल आलू की फसल को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है।
यहाँ पे हमने बात करी मोनाल के ऊपर डाक टिकट की। अगर आपको पूछा जाए जो बुरांश है इसके ऊपर डाक टिकट कब जारी हुआ, तो बुरांश पे डाक टिकट 1977 में जारी हुआ और जो ब्रह्म कमल है इसके ऊपर डाक टिकट 1982 में जारी हुआ। तो तीनों का आपको याद रखना है, मोनाल 75 में, बुरांश 77 में और ब्रह्म कमल 82 में, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे Uttarakhand GK MCQ सीरीज का आज ये हमने उनसठवां पार्ट देखा, 20 प्रश्नों को देखा और अगर आप अतिरिक्त तथ्यों के साथ इसको मिलाकर देखें, उनको जोड़कर देखें तो आप पाएंगे हमने 50 प्लस प्रश्नों को यहाँ पे कवर किया है, एक जैसे प्रश्नों को कवर किया है, जिससे आपको याद करने में, लिंक करके पढ़ने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद यहाँ पे मिलेगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई वीडियो आता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और चैनल को शेयर ज़रूर करें। और साथ ही मैं फिर से कहूँगा, एनसीईआरटी की सीरीज़ दो तीन दिन से आई नहीं है, इसका वीडियो कुछ प्रॉब्लम थी उस वजह से नहीं आ पाई है। जल्द ही कल से इसकी वीडियो आपकी शुरू हो जाएंगी। दो से तीन वीडियो आपकी बची हैं मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की, उसके बाद आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री कवर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। कमेंट करके अपना स्कोर ज़रूर बताएं और साथ ही वीडियो आपको कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you friends.